अज़ हम बनाएंगे पफ पेश्ट्री यह बहुत ही काम की चीज है इससे बहुत सी आगे चीजे बनती हैं बेक्री की जैसे चिकन पैटेस और पोटेटो पैटेस चोबी इससे बहुत कुछ बनता है तो आज हम लोग सीखेंगे पफ पेश्ट्री बनाना और उसके लिए जो मैदब मैद या थंदा पानी कि यह हम उतना हिं यूजज जितना हमinely जरूरत 300 g मैदे में मैंने लिया है 200 g बटर इसको मैंने इस फार्म में कर लिया है सीधा करके फ्लैट और इसको मैं अब फ्रीजर में रखतूंगी सबसे पहले हम लोग कुं देंगे डो इसको हम लोग रखते हैं फ्रीजर में और डो में डालेंगे हम लोग तकरीबन यह एक टी पानी से यह डो गूंदेंगे और डो हम थोड़ी सक्त गूंदेंगे गिली गिली नहीं होनी चाहिए यह डो जैसे हम लोग आटा गूंते हैं यह गिली गिली डो नहीं होनी चाहिए सक्त डो गूंदेंगे चितना पानी यूज होगा उतना ही लगाएंगे अगर पानी कम पढ़ चाएगा तो हम लोग और भी ले सकने हैं यह डो जो है इस तरह की होनी चाहिए वेट नहीं होनी चाहिए सक्ट सक्ट डो होनी चाहिए इसको हम लोग करते हैं साइट पे थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और इस डो को हम लोग पांच मिनट के लिए नीट करेंगे इस तरह से यह दिखें यह डो जो है वो गुन चुकी है अब हम लोग इसको गीला टावल हलका हलका वेट टावल देकर इसको तकरीपन आधे से पौने घेंटे के लिए रेस्ट पर रखतेंगे चीतो व्योवर्स यह आटे को जो है वो रेस्ट आ चुका है अब हम लोग इसको नुकाल लेंगे थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और थोड़ा सा उपर भी मैदा डस्ट करेंगे और इसको थोड़ा सा बेलेंगे यह देखें यह लंबाई के रुख बेलेंगे फिर थोड़ा सा इसको इस तरह उठाके चुड़ाई के रुख बेलेंगे और तक्रीबन इसको एक स्केर की शकल में हम लोग एक थोड़ा सा यह चुड़ाई में हम लोग कर देंगे इस तरह से और आप कोशिश करें कि जितनी इसकी चुड़ाई है एक गुणा अगर इसकी चुड़ाई है तो यह तीन गुणा लंबा हो यानि कि हम लोगों को इसकी चुड़ाई और लंबाई का हिसाब जो रखना है वो एक और तीन का रखना है जितनी चुड़ाई है और उससे दो गुणा और यानि कि एक गुणा चुड़ाई और तीन गुणा लंबाई हो इस तरह हम लोगों को इसको रेडी करना है यह देखें अब मैं आपको अंदाजन इसको नाप कर दिखाती हूँ यह देखें यह तक्रीबन एक जो है हमारा यह चमचा है यह मैंने लिया है और यह एक है और यह हमारे तीन होने चाहिए यह देखें एक यह दो और यह तक्रीबन तीन तीन से थोड़ा सा कम है तो यह चलेगा यह हम लोगोंने रेडी कर ली है अब हम लोग यह जो मक्खन है यह मैंने फ्रीजर से निकाल लिया है इसको मैं थोड़ी सी जगह छोड़कर इसको रख दूँगी और इसको यूँ सप्रेट करूँगी इस तरह इस तरह इसको दो हिसों पर मैं सप्रेट कर दूँगे और एक हिसा खाली छोड़ूँगी यह आप इसकी थीन लियर करके इस तरह आप करकर के इसको दो हिस्सों पर सप्रेट कर देंगी यानि कि जो डबल है इस पर सप्रेट कर देंगी और एक हिस्सा जो है इसको छोड़ देंगे इस तरह यह देखें यह मैंने अच्छे से जो है आप फोर्क की मदद से भी कर सकते हैं इसका लेवल यह देखें थोड़ा सा बस यह साइड़ों से थोड़ी सी जगह छोड़ दी है बुहत शुरू से शुरू नहीं कर देना यह देखें यह तकरीबन दो हिस्सों पर जो है वो मखन लग चुका है और यह एक पार जो है वो खाली है अब जो खाली पार्ट है उसको हम लोग यहां पर रख देंगे और इस पार्ट को उठाकर इसके उपर रख देंगे इस तरह से और यह दिखें यह रेडी हो चुकी है इस तरह से अब यह बिलने के लिए रेडी है अब हम लोग थोड़ा सा मैदा सब्ट्रेट करेंगे इसके उपर और इसे ध्यान से उठाकर नीचे भी मैदा सब्ट्रेट करेंगे और इसे रोलर से हलकी हाथों से बेलेंगे कोशिश करें आप के इस बात का आप देहान रखें कि यह हमारे जो शीट है यह इधर से फटे ना क्योंकि अगर फटेगी मक्षन बाहर निकलेगा तो पफ पेस्ट्री ठीक नहीं बनेगी तो आप हलके हाथों से बेले और इसे लंबा कर ले जितना हम लोगों ने पहले किया था उतना लंबा करें और उतना ही चुड़ाई के रुख कर ले यह दिखें हम लोगों ने इसको बेल लिया है काफी लंबा अब हम लोग तुबारा से इसको इस तरह से उठाकर और इस तरह से रखेंगे और एक दफ़ा फिर इसको बेलेंगे थोड़ा सा मैदा ड़स्ट करेंगे यह दिखें इसको हम लोगों ने फिर बेल लिया है अब हम लोग इसको फिर अराम से उठाकर इस तरह और इस तरह रखेंगे और खुश्का सप्रेट करके इसको फिर बेलेंगे बलके मैं इस लोग से बेलती हूँ ताके आपको अच्छे से नजर आए यह प्रोसेस हमें यह मैंने थर्ड टाइम कर रहे हूँ यह मैंने तीसरी दफा बेलन स्टार्ट किया है बेलना हम लोग को यह प्रोसेस तक्रीबन अच्छे दफा करना है अगर आपको लगे कि मखन जो है इसमें से नरम हो रहा है तो आप इसको थोड़ी देर के लिए दस पंद्रा मिनट के लिए फ्रीजर में रखतें लेकिन आजकल सर्दियों का सीजन है तो ऐसा को एक मसला नहीं है यह देखें यह मैंने एक और बेल लिया है अब मैं खोड़ा सा इस रुख बेलूंगी इस तरह से इतना आप बेलते जाएं और फोल्ड करते जाएं इस तरह से यह देखें यह बेल चुका है एक तफ़ा फिर यह देखें मैं दुबारा से आपको दिखाती हूं यह एक और यह दो और यह तीन और यह चार एक यह साइट और यह देखें इधर से तक्रीबन थ्री और वन का जो जो है रेशू है तो हमें इतना ही रेशू रखना है और आप इसको एक दफ़ा फिर से हम लग फोल्ड कर देंगे इस तरह से और इस तरह से और इसको अब हम लोग चौथी दफ़ा बेलने जा रहे हैं अराम अराम से इसको दबा कर और इसको फिर हम लोग बेल लेंगे मैं इसका रुख चेंज करके इसको बेलती हूँ ताकि आपको अच्छे से नजर आए थोड़ा सा मैदा सप्रेट करेंगे थोड़ा सा नीचे भी मैदा सप्रेट करेंगे इस तरह से और इसको एक बार फिर बेलेंगे करेंगे वही एक तीन की रेशो से लंबाई तीन गुना और चड़ाई एक गुना इस पाच मी दफा भी बेल चुकी है अब हम लोग थोड़ा सा इसको इस साइड पे बेलेंगे लंबाई हम लोग ने कर लिए बराबर और थोड़ा सा इस आई पे बेलेंगे । इस तरह से देखे हमें काटने की भी किनारे जूरुत नहीं हैं बड़ी देखिए अच्छे तरीके से स्मूथ से हमारे बन रहे हैं और देखिए हम लोग हाथों से इसको अच्छी सी शेव दे रहे हैं और ये भी तक्रीबन रेडी हो गया अब हम लोग लास्ट टाइम हम लोग इसको बेलेंगे अब हम लोग लास्ट टाइम इसको बेलेंगे च्छटी दफ़ा ज्यादा नहीं थोड़ा सा अगर जूरत होगी तो कुछ का डस्ट करेंगे और फिर इसको बेलना शुरू करते हैं यह देखें यह लास्ट टाइम भी बेल चुकी है अब मैं यह देखें इतने साइज का तक्रीबन इस से थोड़ा सा भड़ा मैंने बटर पेपर लिया है यह हमारी रेडी है यह देखें इसकी मुटाई यह इतनी मोटी होनी चाहिए है अब हम लोग इसको सेफ करेंगे और बड़े देहान से मैं इसको उठाऊंगे और यह नीचे बटर पेपर बिछा दूंगी और इसको हम लोग इस तरह यह देखें यह हम लोगों की रेडी है पाफ पेस्ट्री होमेट और यह मैं यह देखें इसकी इतनी मोटी हमें चाहिए है बहुत मोटी या बहुत बारीक नहीं यह थोड़ी सी मोटी होती है इसके साथ हम लोग जो हैं चिकन पैटिस बना सकते हैं क्रीम रोल बना सकते हैं बाकर खानिया बन सकती हैं बहुत कुछ बनता है इस पफ पेस्ट्री शीट से तो इसको आप ट्रेडि करें यह वैसे ये बाजार से भी मिल जाती है तो ये थी हमारी आज की रेस्पी अब इसको मैं आपको ये देखें ये आप नीचे बटर पिपर भी चाहें इसके उपर ये शीट रखें और इसको यूँ हल्के हाथों से फोल्ड करते जाएं ये देखें मैं फोल्डिंग आपको दिखा रही हूँ इस तरह आप फोल्ड करते जाएं और इसको आप फ्रीजर में तकरीबन एक से दो मा के लिए राम से यूज़ कर सकते हैं तो ये देखें ये मैंने आपको पूरा प्रोसेस दिखाया है होमेज पॉफ पेश्ट्री बनाने का और इसको महफूज करने का तो चले आप हम लोग इंशाला नेक्स्ट वीडियो में इसी पॉफ पेश्ट्री से चिकन पैटिस या कुछ ऐसी चीज बनाएंगे तो चले ये थी हमारे आज की रेस्पी अगर आपको ये पॉफ पेश्ट्री की रेस्पी अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड और फैमिल्स के साथ शेयर भी करें और मिलते हैं नए रेस्पी के साथ प्रो रेस्पी में तब तक के लिए अल्लहाफेज